Hello friends, welcome back in decode exam. Friends, Hindi की सीरीज़ में जो हमने 200 क्वेश्चन की सीरीज़ शुरू की है उसमें मेरा ये सातवां वीडियो है। इसके पहले छः वीडियो आ चुके हैं और एक सीरीज़ भी कंप्लीट हो चुकी है। तो अगर आपने वो ना देखा हो तो DECODE EXAM चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप उसे देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की class. One by one question पढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। वाक्य में आज़ादी किस प्रकार की संज्ञा है? ए समूहवाचक, बी जातिवाचक, सी भाववाचक और डी व्यक्तिवाचक। बताना है आज़ादी जो वर्ड यूज हुआ है वो किस प्रकार की संज्ञा है। ठीक है, आज़ादी आपका आज़ाद से आज़ादी बना है। ठीक है, आज़ादी आपका यहाँ पे क्या है? भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, तो C is the right answer, भाववाचक। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर टू पे, श्याम सोता है यह कौन सी क्रिया है? ए अकर्मक क्रिया, बी सकर्मक क्रिया, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। श्याम सोता है, ठीक है, जहां पे क्रिया का फल कर्ता पर पड़े, ठीक है, तो वो आपका हो जाता है क्या? आपका अकर्मक क्रिया। तो आप देखिए तो श्याम सोता है, सीधे सीधे सोने का इफेक्ट श्याम पे पड़ रहा है, श्याम यहाँ पे करता है, तो ये आपका अकर्मक क्रिया हो जाएगा। तो ए हो गया, A is the right answer, अकर्मक क्रिया। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर थ्री पे, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? ए संज्ञा, बी सर्वनाम, सी विशेषण और डी क्रिया। ये मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया है कृदंत प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं। जी हाँ, D is the right answer, क्रिया के साथ जुड़ते हैं। जब क्रिया के लास्ट में कोई शब्द लग के, मतलब कोई प्रत्यय जुड़ के एक नए शब्द का निर्माण कर देते हैं, वही आपका कृदंत प्रत्यय होता है। मान लीजिए पढ़ में अगर ना लगा दे तो हो जाता है पढ़ना, तो यही आपका जो क्रिया में प्रत्यय लगते हैं उसकी लास्ट में, तो वही आपका कृदंत प्रत्यय होता है। और जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण में लगते हैं प्रत्यय, वो आपके तद्धित प्रत्यय होते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, मात्रिक विषम छंद है। ए चौपाई, बी कुंडलियां, सी हरिगीतिका और डी सोरठा। बताना है कि मात्रिक विषम छंद है क्या है, बताइए। जी हाँ, B is the right answer, कुंडलियां है। इसमें छह चरण होता है, दोहा और रोला छंदों को मिलाने से ये बनता है। ठीक है, आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव पे, निम्नलिखित पर्यायवाची शब्दों में जो एक शब्द मोर का पर्यायवाची नहीं है उसे चिन्हित करें। ए केकी, बी कीस, सी शिखी और डी शिखंडी। हमें ये बताना है कि मोर का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है। ठीक है, जी हाँ, बताइए कौन सा नहीं है। B is the right answer, keys जो है वो बंदर का होता है, बाकी केकी, सिखी, शिखंडी ये सारे मोर के हैं। अगर और भी बात करें तो ध्वजी है, कलापी है, सारंग है, मयूर है, ये सब भी आपके मोर के पर्यायवाची होते हैं। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, इनमें से कौन सा शब्द कृष्णा का पर्यायवाची है? A Radha, B Rukmini, C Draupadi और डी यशोदा। हमें बताना है कि कृष्णा का पर्यायवाची इसमें से कौन सा है।
जी हाँ, C is the right answer, Draupadi है। राधा, रुक्मिणी, यशोदा ये सभी कृष्णा के पर्यायवाची नहीं है, द्रौपदी आपका कृष्णा का पर्यायवाची है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सेवन पे, सौंदर्य का पर्यायवाची नहीं है। ए सुषमा, बी शोभा, सी सुंदरता, डी रमणी। अगर आप ध्यान दें तो सुषमा, शोभा, सुंदरता ये सभी सौंदर्य के ही पर्यायवाची हैं। रमणी आपका अलग है, रमणी युवती का पर्यायवाची होता है, तो D is the right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे, अपनी ढपली अपना राग का अर्थ है। ए बंदर बाट करना, बी संगठन का अभाव, सी अपना गीत गाना, डी इनमें से कोई नहीं। अपनी ढपली अपना राग क्या होता है? जी हाँ, B is the right answer, संगठन का अभाव होता है। जब संगठन का अभाव जहाँ होता है वहाँ लोग अपने अपने मन की करते हैं, वही होता है अपना, आपका अपनी ढपली अपना राग। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन पे, गूलर का फूल होना का अर्थ है ए लाल पीला होना, बी सुंदर होना, सी विवर्ण होना और डी दुर्लभ होना। गूलर का फूल, गूलर का फूल अक्सर देखने को नहीं मिलता हमें, तो वो क्या होता है? दुर्लभ होना। जी हाँ, D is the right answer, दुर्लभ होना होगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर टेन पे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? ए पानी, बी मानी, सी कहानी और डी रानी। बताना है इसमें कि जो स्त्रीलिंग नहीं, स्त्रीलिंग यानी कि जो पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग नहीं है मतलब जो पुल्लिंग है उसे बताना है। मानी, कहानी, रानी ये सभी स्त्रीलिंग है। पानी जो है आपका ए वो पुल्लिंग में यूज होता है। वैसे तो द्रव्यवाचक संज्ञा सब पुल्लिंग ही होती है, लेकिन उसमें आपका चाय हो गया, शराब और स्याही ये सभी स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होते हैं, तो A is the right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे, हिंदी के अतिरिक्त कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? A Sindhi, B Punjabi, C Bangla और डी नेपाली। हिंदी के अतिरिक्त और कौन सी भाषा नेपा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? जी हाँ, D is the right answer, Nepali है। देखिए सिंधी सिंध क्षेत्र की भाषा है, सिंधु सिंधु क्षेत्र की भाषा है, पंजाबी पंजाब क्षेत्र की भाषा है और बंगला आपका पश्चिम बंगाल बोली जाती है। नेपाली जो भाषा है आपकी ये भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, तो D is the right answer. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, जयशंकर प्रसाद की कौन सी काव्य रचना अतुकांत शैली में लिखी गई है? ए कानन कुसुम, बी करुणालय, सी प्रेम पथिक और डी इनमें से कोई नहीं। जो अतुकांत शैली में लिखी गई है वो बतानी है जयशंकर प्रसाद जी की। जी हाँ, प्रेम पथिक है, प्रेम पथिक ही इनकी अतुकांत शैली में लिखी गई है, तो C is the right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। ए कलेश, बी क्लेश, सी क्लेश और डी क्लेश। अगर आप देखिए बी और सी उसमें षटकोण सा है, इसमें आपका बड़ा वाला सा। देखिए क्लेश कैसे लिखा जाता है, क्लेश आपका ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है, ये आधा क और ये वाला श होता है, ये वाला स नहीं होता है, ठीक है। तो C is the right answer, C है, मतलब इस तरीके से आपका क्लेश लिखा जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, सहोदर का विलोम है ए परोदर, बी अधर, सी अन्योदय और डी कुधर। ठीक है, बताना है हमें सहोदर का आपका विलोम, ठीक है। जी हाँ, A is the right answer, परोदर होता है, बाकी आपका अधर का अधर हो जाता है, अन्योदय का ओर्दय हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, निम्नलिखित विलोम युग्मों में एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है। निम्नलिखित विलोम युग्मों में एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है। ए आयात निर्यात, बी पाप पुण्य, सी बद्ध मुक्त और डी नूतन सनातन। इसमें बताना है कि एक जो युग्म है वो सही नहीं है, ठीक है। तो देखिए ये विलोम शब्द का युग्म है, तो आप अगर आप देखें डी नूतन सनातन, नूतन पुरातन होगा, तो यही आपका गलत है, तो D is the right answer. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे, लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है? ए संज्ञा विधि, बी सर्वनाम विधि, सी क्रिया विधि और डी प्रत्यय विधि। लोभी किस तरह से, देखिए लोभ से लोभी बना है, लोभ में आपका ई प्रत्यय जुड़ा है तो लोभी बना है, तो ये हो जाएगा D is the right answer, प्रत्यय विधि। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे, विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं में प्रयुक्त विशेषण है। ए सार्वनामिक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी संख्यावाचक विशेषण और डी परिणाम बोधक। हमें बताना है विद्या विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं में विशेषण कौन सा प्रयुक्त है। जी हाँ, विद्वान व्यक्ति के गुण की विशेषता यहाँ बताई जा रही है, तो ये आपका हो जाएगा गुणवाचक विशेषण, तो आपका ये हो जाएगा बी is the right answer. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर एटीन पे, प्रत्यंतर में संधि है, ए गुण संधि, बी दीर्घ संधि, सी यण संधि और डी अयादि संधि। प्रत्यंतर में आपको संधि बतानी है, बताइए कौन सा हो जाएगा। जी हाँ, यण संधि होगा। इसलिए देखिए कैसे होगा, प्रति, ठीक है, प्लस अंतर, ये बन जाएगा आपका प्रत्यंतर, ठीक है, प्रति प्लस अंतर प्रत्यंतर हो जाएगा आपका, ये यण संधि का आपका है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे, सु प्लस आगत में कौन सी संधि है? ए गुण संधि, बी अयादि संधि, सी वृद्धि संधि, डी यण संधि। सु प्लस आगत आपका क्या बन जाएगा? स्वागत। जी हाँ, तो स्वागत में आपका सु प्लस आगत में हो जाएगी आपकी यण संधि, D is the right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे, पवन शब्द में कौन सी संधि है? ए गुण संधि, बी यण संधि, सी अयादि संधि और डी वृद्धि संधि। पवन का कैसे होगा आपका? पो प्लस अन हो जाता है, ठीक है, पो प्लस अन हो जाएगा पवन, ठीक है, ये अयादि संधि का है आपका, ठीक है। ओ और प्लस अ मिलके क्या बन जाएंगे? व, ये अयादि संधि का हो जाएगा।
तो C is the right answer. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे, अभिन्न शब्द का संधि विच्छेद होगा। ए अभि प्लस न, बी अ प्लस भिन्न, सी अभित प्लस न और डी अनि प्लस न। बताना है इसमें कौन सा है अभिन्न का संधि विच्छेद। जी हाँ, C is the right answer, अभित प्लस न होगा, ये व्यंजन संधि का उदाहरण है, तो C is the right answer. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे, चांद का मुंह टेढ़ा किस कवि का काव्य संग्रह है? ए अज्ञेय, बी मुक्तिबोध, सी भारत भूषण अग्रवाल और डी नेमीचंद जैन। हमें बताना है चांद का मुंह टेढ़ा किसका काव्य संग्रह है। ठीक है, ये मैंने कराया भी आपको रचनाकार वाले में। जी हाँ, बी ये मुक्तिबोध जी का है। ठीक है, अगर इनके और भी बात करें काव्य संग्रह की तो है आपके दूर तारा है, मृत्यु और कवि है, विहार है, नाश है, देवता है, ये सब कुछ भी है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे, भोजपुरी बोली किस जिले में बोली जाती है? A Gautam Buddha Nagar, B Hapur, C Bahjoi में और डी संत कबीर नगर में। भोजपुरी बोली का क्षेत्र बताइए इसमें से कौन सा है? जी हाँ, D is the right answer, Sant Kabir Nagar में है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे, हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं? ए दो, बी चार, सी पाँच और डी सात। हिंदी की उपभाषाएं मैंने आपको बोली वाले चैप्टर में कराया है, पांच होती हैं। पहली पश्चिमी हिंदी, दूसरी पूर्वी हिंदी, तीसरी राजस्थानी हिंदी, चौथी पहाड़ी हिंदी और पांचवी बिहारी हिंदी। ठीक है, आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे, प्रादेशिक बोलियों के साथ ब्रज या मध्य देश की भाषा का आश्रय लेकर एक सामान्य साहित्यिक भाषा स्वीकृत हुई है जिसे चारणों ने नाम दिया है। ए डिंगल भाषा, बी मेवाड़ी भाषा, सी मारवाड़ी भाषा और डी पिंगल भाषा। ठीक है, बताइए। जी हाँ, वो भाषा जो है, जो उस भाषा का नाम दिया गया है वो है पिंगल। तो D is the right answer, Pingal भाषा। यहाँ पे आपके 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। तो आपको क्वेश्चन कैसे लगे, वीडियो कैसा लगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ठीक है, तो मिलते हैं इसी सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.